नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी स्लीव की डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। इस स्लीव के लिए हमने ये नॉर्मल स्लीव को कट किया हुआ है, एल्बो लेंथ तक है और इसकी जो विथ है इसकी पट्टी फोल्ड करके हमने इसकी फिनिशिंग दे दी है। स्लीव के सेंटर में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की है और जितनी इसकी लंबाई है उसे तीन गुना हमने ये स्ट्रिप ली है। जैसे इसकी लंबाई अगर दस इंच की है तो तीस इंच की हमने ये स्ट्रिप लेनी है और इसकी चौड़ाई तीन इंच की रखी है। इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लेंगे। सिलाई लेने के बाद इसका जो ऊपर का हिस्सा है उस पर हम जो मार्जिन है वो दोनों साइड में फैला देंगे। इस तरह से इसको सेंटर में लेना है पहले और फिर इसका जो मार्जिन है दोनों साइड में फैला देना है और फिर इसके ऊपर एक लॉक की स्टिच देंगे ताकि ये ऊपर का हिस्सा लॉक हो जाए। यहाँ पर ये लॉक हो जाने के बाद ये जो मार्जिन है पूरी स्ट्रिप में हमें फैला देना है और इसके ऊपर हम एक आयरन करेंगे। जो हमारा मार्जिन है वो अच्छे से सेंटर में दब गया है और इन कॉर्नर्स पे हम एक कट दे देंगे और पट्टी को अभी राइट साइड में टर्न करना है। इस तरह से ये पट्टी हमारी राइट साइड में टर्न हो गई है और कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर निकालने हैं। ये हिस्सा हमारा लॉक हो गया है, यानी फिनिशिंग का हो गया है। और अभी इसके ऊपर हमने आयरन से इसको सेट किया है। तो देखिए एक साइड में ये हमारा जो जॉइंट वाला हिस्सा है वो सेंटर में रह गया है। अभी इसके ऊपर से यहाँ से हम प्लीट्स लेना शुरू करेंगे और सेंटर में इसकी सिलाई लेनी है। इस तरह से ये सारी पूरी प्लीट्स हमने ले ली है। और ये प्लीट्स लेने के बाद हमें लेना है यहाँ पर एक उरेब की स्ट्रिप। यहाँ देखिए इसमें हमने ये ब्लू कलर की उरेब की स्ट्रिप ली है और यहाँ जैसे डोरी बनाते हैं वैसे सिलाई लेनी है, पर थोड़ी सी हमने चौड़ी रखनी है। डोरी के लिए हम थोड़ी पास में सिलाई लेते हैं क्योंकि पतली चाहिए। और यहाँ पर हम मार्जिन नहीं रखेंगे, मार्जिन नहीं रखना है। इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे। ये देखिए इतना सा हल्का सा हमने मार्जिन रखा है। और फिर जैसे डोरी राइट साइड में टर्न करते हैं डोरी बनाने के लिए, वैसे ही यहाँ पर इसको टर्न करेंगे।
और हमने ये स्ट्रिप रेडी कर दी है। तो देखिए मार्जिन कम रखने के कारण ये डोरी घुटमी नहीं है, ये स्ट्रिप की तरह है, फ्लैट रहेगी। डोरी का मार्जिन ज़्यादा होता है तो वो घुटमी होती है, अंदर से गोल निकलती है। अभी इसके ऊपर हमने आयरन की है और ये जो हमारी फ्रिल वाली स्ट्रिप है इसको स्लीव के सेंटर में रखते हैं और इसका जो फिनिश्ड वाला हिस्सा है वो नीचे रखना है स्लीव की विथ में, इस तरह से। और अभी ये जो स्ट्रिप है हमारी डोरी वाली, यहाँ पर ऊपर से इसको टर्न करके इसके सेंटर में रखेंगे और सिलाई लेंगे इसके ऊपर। एग्जैक्ट सेंटर से सेंटर मिलाकर इसके ऊपर सिलाई लेनी है। और देखिए ये हमारी स्ट्रिप फ्रिल वाली यहाँ पर अटैच हो गई है। एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे इस स्ट्रिप का और ये फ्रिल हमारी कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर अटैच हो गई है और ये हमारी स्लीव की डिज़ाइन बनके भी रेडी है। इसका लुक बहुत अच्छा आता है पहनने के बाद और ये बहुत ही लेटेस्ट सी डिज़ाइन है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए आगे और नए नए वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.